तो आज हम जैसे कि मैनेजमेंट अकाउंट की फर्स्ट क्लास है आपकी, और मैनेजमेंट अकाउंट के अंदर हम जो चैप्टर स्टार्ट करेंगे उस चैप्टर का नाम क्या है, वो है चैप्टर का नाम आपका profit volume ratio, जिसको मैं आज के बाद शॉर्टकट में बोलूंगा पीवीआर। चैप्टर का नाम पीवीआर है। इसी चैप्टर को हम कॉस्ट profit volume ratio से भी बोलते हैं, तो इसको हम सीपीवीआर भी बोला जाता है। और ये चैप्टर सर कहाँ का है, कौन से यूनिट में से करा रहे हो, क्योंकि आप सभी को यूनिट भी जानना जरूरी है। तो यूनिट नंबर थ्री की बात चल रही है और यूनिट नंबर थ्री के अंदर आपके दो चैप्टर हैं, that is a marginal and absorption costing और एक profit volume ratio, जिसमें से पहले हम ये करेंगे क्योंकि इस चैप्टर को करने में हमारे सारे के सारे कॉन्सेप्ट एक तरीके से बिल्डअप हो जाता है। तो चलिए आइए इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। और हाँ, आप सभी बच्चों को कमेंट में मेरा साथ देना है और सभी बच्चों को बताना है जो मैं पूछता जाऊंगा, तो मजा आने वाला है पढ़ने में। तो चलिए सर, अगला हम देखते हैं सर पीवीआर चैप्टर है। तो सबसे पहले मैं बताने जा रहा हूं कि सेल्स का मीनिंग क्या होता है। सेल्स जो होता है, कोई भी सामान बेचते हैं तो वेरिएबल कॉस्ट जितने का हमने सामान खरीदा प्लस कर देते हैं फिक्स कॉस्ट, जो हमारा एक फिक्स कॉस्ट होता है। इन केस प्रॉफिट है तो प्रॉफिट उसमें ऐड कर देते हैं और लॉस है तो माइनस कर देते हैं। इनको मिला के हमारा सेल बनता है। तो अब हम इसके एक एक कंपोनेंट्स को समझेंगे अच्छे से कि sir what is the variable cost and what is the fix cost. Profit तो हम सीख ही जाएंगे। तो पहले हमारा कॉन्सेप्ट सीखना है वेरिएबल कॉस्ट। मान लो यूनिट, यूनिट का मतलब होता है पीस, हमेशा याद रखना यूनिट का मतलब होता है पीस। एक पीस हो गया, जैसे मेरा एक मोबाइल फोन है तो एक यूनिट हो गया, एक पीस हो गया। मान लेते हैं एक यूनिट मैंने परचेज किया, दैट इज उसकी कीमत है एक हजार रुपए। एक यूनिट मैंने परचेज किया और उसकी कीमत कितनी है, एक हजार रुपए। और इस यूनिट को रखने के लिए मुझे एक गोडाउन, वेयर हाउस, जो भी बोल लो आप, मुझे चाहिए। तो जो मुझे गोडाउन चाहिए उस गोडाउन का जो रेंट है, दैट इज रेंट है मेरा दो हजार, मान लेते हैं पांच सौ रुपए। लेट सपोज एग्जांपल हमारा रेंट कितना है हमारा इस गोडाउन का, पांच सौ। और ये रेंट हमें मंथली देना होता है, मंथली देना होता है। ये रेंट हमें कैसे देना होता है सर, ये मंथली हर महीने जाता है। अब मान लो मैं एक यूनिट सामान बेचता हूं, तो एक यूनिट सामान बेचा तो ये वाला कॉस्ट प्लस मेरा और रेंट का खर्चा आ गया, रेंट का खर्चा आ गया, तो रेंट का खर्चा कितना है? पांच सौ रुपए का। तो मेरा खर्चा जो टोटल कॉस्ट होगा वो होगा पंद्रह सौ। इसको बोलेंगे हमारा जो टोटल खर्चा हुआ वो कितना हो गया सर? पंद्रह सौ रुपए। अभी देखते जाइएगा। मैंने कहा भैया मैंने इसको सेल कर दिया दो हजार का, अगर मैंने इसको सेल कर दिया दो हजार का तो दैट इज हमारा सेल दो हजार का हो गया। तो दो हजार में हमारा प्रॉफिट कितना हुआ? हमारा इस जगह पे प्रॉफिट निकल के आया सर, कितना प्रॉफिट निकल के आया? पांच सौ रुपए प्रॉफिट निकल के आया। कितने प्रॉफिट निकल गए सर? पांच सौ रुपए प्रॉफिट निकल गए, पांच सौ रुपए प्रॉफिट। ओके, चलिए अगला एक और कॉन्सेप्ट करते हैं इसी के साथ। मान लो मैं दो यूनिट बेचता हूं, दो यूनिट बेचता हूं, दो यूनिट, तो दो यूनिट बेचूंगा तो कितने का होगा दो यूनिट? पहले बताओ, मैंने एक यूनिट का बताया कीमत, अगर मैं दो यूनिट खरीद के लाऊं तो कितने का पड़ेगा दो यूनिट? जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ। दो यूनिट खरीदूंगा या लेट सपोज दो यूनिट नहीं, मैं पांच यूनिट खरीदता हूं, ठीक है, पांच यूनिट, पांच यूनिट बताओ कितने का पड़ेगा, कमेंट में बता दीजिए फटाफट। मैं पांच यूनिट खरीद के लाऊंगा तो मुझे उसकी कीमत कितनी पड़ेगी? मैं पांच यूनिट की बात कर रहा हूं। अर्नब ने दो हजार बताया, पांच हजार, कृष्णा का जवाब आ गया, ज्योति का जवाब आ गया, बाकी सभी तनिष्क का भी जवाब आ गया। इन्होंने कहा सर पांच यूनिट खरीदोगे तो बड़ी सिंपल सी बात है, आपके पांच हजार रुपए लग जाएंगे। मैंने कहा चलो पांच हजार रुपए लग जाएंगे। अब बताओ मेरा रेंट जो है एक महीने के लिए, ये मेरी बात जो चल रही है, मेरा रेंट पांच सौ रुपए है, तो अब मैंने पांच यूनिट खरीदा, रेंट तो मेरा इसका है, किसका? गोडाउन का। अब बताओ मेरा रेंट का खर्चा कितना आएगा? पच्चीस सौ रुपए हो जाएगा या पांच सौ ही रहेगा? रेंट का खर्चा कितना आएगा? पच्चीस सौ रहेगा या पांच सौ हो जाएगा? बहुत बच्चों ने, आदित्य ने जवाब भी दे दिया टोटल कॉस्ट। तो रेंट का खर्चा कितना आएगा सर? रेंट तो पांच सौ ही रहेगा। टोटल खर्चा हो गया आपका पचपन सौ। और मैंने बोला दो हजार की एक यूनिट बेचता हूं, तो मैंने पांच यूनिट बेचा कितने का होगा? पांच यूनिट बेचा होगा मैंने दस हजार रुपए का, तो मेरा जो प्रॉफिट आ गया पैंतालीस सौ। तो आप क्या देख पा रहे हैं, एक यूनिट पे मेरा पांच सौ का प्रॉफिट, पांच यूनिट पे पच्चीस सौ की बजाय कितना हो गया हमारा पैंतालीस सौ रुपए का प्रॉफिट हो गया। यानी हम जब यूनिट बढ़ाते जाते हैं तो हमारा प्रॉफिट पहले के कंपैरेटिवली बढ़ता जा रहा है, हमारा प्रॉफिट पहले के कंपैरेटिवली बढ़ता जा रहा है। चलो एक और मुझे इसी से रिलेटेड सवाल का जवाब दे दो। अब एक और पॉइंट और मैं इसमें ऐड ऑन कर देता हूं तो मेरा ये बात क्लियर हो जाएगा, मैं दो चीजें जो बताना चाह रहा था वो पता चल जाएगा। मान लेते हैं अगर मैं दस यूनिट बेचता तो दस यूनिट का खर्चा आता दस हजार, लेकिन ये जो रेंट था, रेंट स्टिल कितना रहता पांच सौ, और मेरा टोटल खर्चा आता दस हजार पांच सौ, और मैं दस यूनिट अगर बेचता तो बिकता बीस हजार रुपए का। अब जो प्रॉफिट आया मेरा निकल के, दैट इज कितना प्रॉफिट निकल के आया बता सकते हो? नाइनटी 500। अब कितना प्रॉफिट निकल के आया? 95। तो अब अगर ध्यान से देखो, एक यूनिट पे 500 तो 10 यूनिट पे 5000 होना चाहिए, लेकिन हमारा प्रॉफिट क्या हुआ? बढ़ गया। अब यहाँ पे 5 यूनिट पे 4500, तो एक यूनिट पे कितने हो गए हमारे? 5 यूनिट पे 4500 को अगर डिवाइड करें तो अगर हम देखें तो 4500 डिवाइड 5, 900 रुपए। और 10 यूनिट पे कितना होना चाहिए था हमारा? 9000, लेकिन हमारा फिर से बढ़ गया 9500। मेरा सिर्फ इसमें ये पर्पस है समझाना आपका कि भाई यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये वाला मैं यूनिट बढ़ाता गया, लेकिन ये वाला कॉस्ट जो था ये वाला कॉस्ट बदला नहीं, ये कांस्टेंट रहा। तो इसका मतलब ये जो रेंट वाला कॉस्ट है इस कॉस्ट को नाम देंगे हम फिक्स कॉस्ट, इस कॉस्ट को नाम देंगे हम फिक्स कॉस्ट। कौन सा नाम देंगे? फिक्स कॉस्ट नाम देंगे। और ये वाला जो यूनिट है वो यूनिट के साथ साथ बदलता गया, यूनिट के साथ साथ बदलता गया, तो इसका नाम देंगे sir variable cost. Variable cost यानी इसको वीसी बोल दूंगा मैं और इसको मैं बोल दूंगा एफसी, और प्रॉफिट तो प्रॉफिट है। तो इसका क्लियर हो गया कि वेरिएबल कॉस्ट जितने ज्यादा यूनिट आप बेचेंगे तो वो बदलता जाएगा, लेकिन फिक्स कॉस्ट जितने भी यूनिट बेच लें वो कभी भी नहीं बदलता। प्रॉफिट क्या होता है सर? अगर हम टोटल कॉस्ट में से सेल्स में से या सेल्स में से टोटल कॉस्ट माइनस कर दें तो क्या रिजल्ट निकलता है हमारा सर? प्रॉफिट निकलता है। सेल्स में से टोटल कॉस्ट या कॉस्ट में से सेल्स जो भी मैंने माइनस किया है क्या निकलेगा? प्रॉफिट। इसका मतलब सर आप सेल्स बोलना चाहते हो, मैं बता दूं दोबारा सर, सर सेल्स मैंने बोला हाँ जी सेल्स होता है वीसी प्लस में एफसी और प्लस में प्रॉफिट, इसको जोड़ दे तो क्या होता है? सेल्स होता है। <laughs> और सर टोटल कॉस्ट क्या होता है फिर? टोटल कॉस्ट क्या होता है? अगर हम पीछे ध्यान से देखें टोटल कॉस्ट, तो इन दोनों को जोड़ रहे थे, ये वाला कॉस्ट जोड़ रहे थे और इस वाले को कॉस्ट को जोड़ रहे थे, तब जाके हमारा रिजल्ट आ रहा था टोटल कॉस्ट। और ये वाला कॉस्ट वेरिएबल था, ये वाला कॉस्ट फिक्स था, यानी टोटल कॉस्ट होगा हमारा वीसी प्लस में FC, FC stand for fix cost. Okay sir, अब अगर मैं प्रॉफिट की बात करूं तो प्रॉफिट क्या होगा सर? प्रॉफिट होगा सर आप जब आप टोटल कॉस्ट को टीसी बोल रहा हूं मैं, टीसी में से जब आप क्या करोगे, सॉरी प्रॉफिट आपका होगा सेल्स में से, सेल्स में से आप क्या माइनस कर दोगे, आप माइनस कर दोगे सर टीसी, तो आपका आ जाएगा सर प्रॉफिट। यानी सेल्स में से जैसे ही टोटल कॉस्ट माइनस करोगे आपका क्या आ जाएगा सर? प्रॉफिट। यहां तक की बातें आप सभी स्टूडेंट को क्लियर है तो आप एक बार कमेंट में बोल दीजिए जी सर क्लियर है, तो मैं आगे बढ़ जाऊं। यहां तक आप सभी को क्लियर है? आप सभी स्टूडेंट को ये क्या फॉर्मूले को बस मैंने इधर उधर इधर उधर घुमाने की कोशिश करी है। लॉस का भी चलो लो, लॉस का भी फॉर्मूला लिख दें तो लॉस का क्या होगा, टीसी माइनस में सेल्स हो जाएगा, टीसी माइनस में सेल्स हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा लॉस, क्योंकि हमारा लॉस के केस में टीसी ज्यादा होगा और सेल्स कम होगा। यहां तक क्लियर है? सभी बच्चों ने बोल दिया यस सर क्लियर है। इधर हटा देते हैं इस बोतल को, तो यस सर क्लियर है।
चलो सर, अब बात इस फॉर्मूले से ही, ये चैप्टर इसी फॉर्मूले पे टिका हुआ है और ये इतना आसान फॉर्मूला है जो आपने बचपन से सीखा है, जो आपने स्टार्टिंग से सीखा है, आपने एट्थ क्लास में भी सीखा है, फिक्स कॉस्ट कैसे निकलता है, नाइन्थ में भी, टेंथ में भी कहीं ना कहीं सीखा हुआ है। अब एक सवाल आता है यहाँ पे कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन सर कंट्रीब्यूशन क्या होता है? कंट्रीब्यूशन होता है जब एक दुकानदार जितना इसका, एक दुकानदार का कंट्रीब्यूशन का मतलब एक दुकानदार का कितना मेहनत है, मतलब वेरिएबल कॉस्ट को छोड़ के कितना वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, उसका कितना हिस्सा कंट्रीब्यूट है किसी चीज को बनाने में, कितना हिस्सा कंट्रीब्यूट है किसी चीज को बिल्ड करने में दुकानदार को, उसको हम कंट्रीब्यूशन कहते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे सिंपली आपको ध्यान रखना है कंट्रीब्यूशन क्या होता है। अगर मैं सेल्स में से सेल्स में से माइनस कर दूँ वीसी तो क्या निकल के आएगा? कंट्रीब्यूशन। सेल्स में से अगर मैं माइनस कर दूँ वीसी तो कंट्रीब्यूशन। एफएम अगर आपने पढ़ा है पहले तो एफएम में तो ये सुना होगा, सेल्स में से माइनस कर दें वीसी तो कंट्रीब्यूशन। अब इस एक और देखो कंट्रीब्यूशन का फॉर्मूला, कंट्रीब्यूशन बड़े सारे फॉर्मूले बन जाते हैं कंट्रीब्यूशन का, फॉर्मूले बनते नहीं है। अब देखो फॉर्मूला तो एक ही है, इसके मैंने तीन बना दिए, इसके मैं पांच बना दूंगा, फर्क कुछ नहीं पड़ता। अब मैंने क्या कहा, अब ध्यान से देखिएगा, मैंने क्या कहा, हमने सेल्स में से बीस वीसी माइनस कर दिया। अगर मैं सेल्स में से वीसी माइनस कर दूं तो बचता तो यही है ना, तो बचेगा तो यही ना, क्योंकि दोनों इक्वेशन इक्वल है, ये भी इक्वेशन इक्वल और ये सभी का जोड़ इक्वल। तो अगर मैं इस वाले में से सिर्फ ये वाला हिस्सा माइनस कर दूं, ये वाला हिस्सा माइनस कर दूं तो बचेगा क्या ये? हाँ सर यही बचेगा। ओके, तो यानी कंट्रीब्यूशन हो सकता है हमारा क्या, fix cost, fix cost, fix cost plus profit, अगर प्रॉफिट है। लेकिन अगर लॉस हुआ तो क्या होगा? लॉस हुआ तो क्या होगा सर? लॉस हुआ तो contribution, contribution is equal to, contribution is equal to fix cost, fix cost minus में, फिक्स कॉस्ट माइनस में लॉस, लॉस क्या हो जाएगा सर? माइनस हो जाएगा। तो कंट्रीब्यूशन का मतलब है कि आपको अगर सेल्स है और वेरिएबल है तो उन दोनों का डिफरेंस आ जाएगा कंट्रीब्यूशन। अगर आप ध्यान से देखें तो अगर सिर्फ फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट दे रखा है तो उन दोनों को जोड़ दे तो कंट्रीब्यूशन बन रहा है, क्योंकि बात तो वही है ना दोनों मिला के।
तो चलिए आइए इस पे एक छोटा सा कोई सवाल देखते हैं, हम धीरे धीरे करते जाएंगे कि कैलकुलेट कंट्रीब्यूशन, देखते हैं आप में से कितने बच्चे कंट्रीब्यूशन को निकाल पाते हैं। पहले तो ये जवाब दे दीजिए भैया हमें समझ में आ गया सर, ये बात है सभी बच्चे को क्लियर हो गया होगा I hope कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। अगर सभी स्टूडेंट को ये वाला फॉर्मूला, तीन फॉर्मूले मैंने कराए, ये तीन फॉर्म के फॉर्मूले क्या होते हैं बस लॉजिक समझो कि हाँ भैया इसको इधर उधर करके कर रहे हैं। तो क्या आप सभी स्टूडेंट को ये तीन फॉर्मूले क्लियर हैं? क्या सभी स्टूडेंट को तीन फॉर्मूले क्लियर हैं? यस सर क्लियर है सर, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बिल्कुल। चलिए आइए इस पे एक छोटा सा सवाल, आपकी बुक का ही सवाल मैं जितने भी कराऊंगा बेस मान के, मैं आप सभी बच्चों को बोलूंगा, बच्चे बोलते हैं सर नोट्स दे दो, सर पीडीएफ दे दो, एम एन अरोड़ा बुक है और उसी से सारे सवाल करेंगे। और पूरे यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करूं, इकलौता बुक है एम एन अरोड़ा, दूसरा कोई बुक ही नहीं है, है भी तो वो कहीं भी रिकमेंडेशन नहीं होता, इसके अंदर तो इकलौता ही बुक है ये। चलिए <laughs> पहला क्वेश्चन आप जवाब दीजिएगा मुझे, calculate contribution each of the following. पहला केस, कौन बच्चा बताएगा पहले केस में कंट्रीब्यूशन क्या होगा? कंट्रीब्यूशन इज इक्वल टू, कौन सा फॉर्मूला लगाएं? क्या यहां कंट्रीब्यूशन निकल सकता है आपका? आपके सामने कंट्रीब्यूशन क्या निकाल पाओगे? यस, आदित्य ने जवाब दे दिया सर कंट्रीब्यूशन तेरह छह सौ, ज्योति ने जवाब दे दिया सर कंट्रीब्यूशन आपका हो गया कितना, सभी का जवाब आ गया। लो जी लो, मैं बता देता हूं फॉर्मूला इन्होंने लगाया फिक्स कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट, ये फॉर्मूला लगाकर जवाब दे दिया, यानी आठ हजार, आठ हजार plus five six double zero, जो कि आ गया हमारा तेरह हजार छह सौ। पार्ट वन कंप्लीट। लो जी एग्जामिनर, मैंने पार्ट वन कर दिया, इतने आसान question. Point two, variable cost दे दिया और सेल्स दे दिया, टू का बताओ तो सर यहां पे कंट्रीब्यूशन क्या होगा, सेल्स में से क्या माइनस कर दो वीसी। ये फॉर्मूले सभी एग्जाम में लिख के फिर आगे बढ़ना है आपको। ऐसे क्वेश्चंस आए हैं एग्जाम में, ऐसा मत सोचो कि नहीं आया है, आया हुआ है। चलिए क्या बना हमारा, तो सेल्स हमारा दे रखा है ग्यारह हजार और माइनस में सात हजार, दैट इज आंसर आ गया पांच हजार। यहाँ पे छोटे छोटे आंसर दे रखे होंगे, पता नहीं वो पीछे दे रखे होंगे। अभी मैंने ये बीई पॉइंट नहीं सिखाया तो मैं तीसरे पॉइंट के ऊपर अभी क्वेश्चन मार्क लगा देता हूं, थोड़ी देर के बाद आपसे ये भी करवा लेंगे। ये दोनों सवाल आप सभी को क्लियर हो गया। चार, हाँ, चार हजार है, सात और चार ग्यारह, ओके मेरी गणित गलत, चार हजार होगा, चार हजार। चलो ठीक है सर। यानी सर हमने यहां तक देखा कंट्रीब्यूशन क्या होता है और कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड कुछ सवाल हमने यहाँ पे देख लिए। अब चलिए आगे क्या देखा जाए सर, कंट्रीब्यूशन के बाद मैं फॉर्मूले को कोशिश करूंगा कि मैं एक ही पेज पे लिखूं और छोटा हो जाए बेशक, लेकिन एक जगह लेके चलूंगा और जो फॉर्मूले हैं उसको बॉक्स में डालते जाता हूं कि ये सब इससे रिलेटेड है, इसी को आगे पीछे करके बनाया गया है। अगला है, एक फॉर्मूला होता है हमारा profit profit volume ratio है सर, ये तो चैप्टर का नाम है, हाँ इसी को तो निकालना है। PVR profit volume ratio, formula क्या होता है? Contribution, contribution divided by sales into में हंड्रेड। फॉर्मूला ये कहता है कि आपको आपका कंट्रीब्यूशन का एक सर्टेन परसेंटेज में जवाब चाहिए तो परसेंटेज में, अगर सिंपल आपको अमाउंट में जवाब चाहिए तो जी निकल गया, अगर आपको परसेंटेज में जवाब चाहिए कि कितने परसेंट सेल का है तो ये फॉर्मूला होता है profit volume ratio. यानी सिंपल सी बात करें, आपके प्रॉफिट का क्या रेशियो बन रहा है सेल्स पे, ये निकालना चाहते हैं। अच्छा सर, यानी ये हमारा पीवीआर है। अब यहाँ पे आपने अगर सेल्स रखा है इन द टर्म्स ऑफ, मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ रुपीस, तो ये परसेंटेज आ गया। दूसरा एक और फॉर्मूला है सर इसका, सर एक और फॉर्मूला, कितने फॉर्मूले, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, PVR is equal to contribution per unit, per unit, जिसको मैं आज के बाद सीपीयू बोलूंगा, है पीसीयू लिख रहा हूं, सीपीयू, ठीक है। सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये मत समझना, सीपीयू मतलब contribution per unit divided by आप क्या रखोगे, sales, sales per unit into में हंड्रेड। सर दोनों के आंसर अलग होंगे? नहीं जी नहीं, दोनों के आंसर एकदम सेम होंगे। कई बार आपको ऐसे सवाल, अभी मैं हम क्वेश्चन करेंगे तो देख लेना, कई बार आपको रुपीस के टर्म्स में बोलेगा भैया पांच लाख का सेल्स है और दो लाख का वेरिएबल कॉस्ट है, तो बताइए कितना होगा, तो आप बोल देंगे तीन लाख। कई बार मैं बोलूंगा पांच रुपए का एक यूनिट सेल्स है और तीन रुपए का वेरिएबल कॉस्ट है, तो यूनिट बताए तो उसके बीच का डिफरेंस भी कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आ जाएगा। सर और भी है क्या? बिल्कुल और भी फॉर्मूला है, यानी पीवीआर, पीवीआर जो होता है ना, या फिर मैं अगर आपको सच्चाई बताऊं, सच्चाई बता देता हूं, चलो सेल्स का रेशो, सेल्स का जो रेशो होता है is equal to variable cost का परसेंटेज और प्लस में, प्लस में पी, प्लस में वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज और प्लस में फिक्स कॉस्ट और, अ, मतलब के वेरिएबल कॉस्ट। देखो सेल्स क्या था हमारा, सेल्स प्लस में वीसी प्लस में एफसीए, तो सेल्स और वेरिएबल कॉस्ट, तो इसको मैंने कर, क्या कह दूं इन दोनों को कंट्रीब्यूशन, तो प्लस मैं यहां पे लिख देता हूं कंट्रीब्यूशन रेशो, और कंट्रीब्यूशन रेशो को क्या बोलते हैं सर, पीवीआर रेशो, पीवीआर बोल देते हैं, पीवीआर का जो भी परसेंटेज है। यानी अगर सिंपल कंट्रीब्यूशन बोलूं तो भैया ये है, अगर कंट्रीब्यूशन का रेशो पूछ लूं मैं तो उसको पीवीआर बोल देना, ठीक है। यानी अगर मैं बात करूं सर, और इसको लेट हमेशा हंड्रेड करके चलना, ओके, यानी सर पीवीआर तो ये भी हो सकता है, क्या हो सकता है, हंड्रेड में से माइनस कर दो, क्या वीसी का परसेंटेज। हंड्रेड में से माइनस कर दो वीसी का परसेंटेज, तो यानी हंड्रेड क्या माना हमने, सेल्स। सेल्स में से अगर आप वीसी का परसेंटेज माइनस कर दोगे तो किसका परसेंटेज बचेगा सर, पीवीआर का परसेंटेज बचेगा। यहां तक समझ में आया आपको? ये कुछ फॉर्मूले अभी अटपटा लग सकता है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इसको हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा क्या, पीवीआर। एक जवाब दो मुझे, मैंने आपको अगर क्वेश्चन, चलो क्वेश्चन तो हम देखेंगे, यानी ये कुछ फॉर्मूले पीवीआर के हैं, क्या और भी फॉर्मूले हैं? जी सर और भी हैं, यानी और भी फॉर्मूले, इतने फॉर्मूले, बिल्कुल। पीवीआर का फॉर्मूला है PVR is equal to change in, change in profit, अगर हम प्रॉफिट में बदलाव कर दें और divided by change in, change in sales, अगर सेल्स में बदलाव देख ले इनटू में हंड्रेड, तो ये भी पीवीआर होता है। बेसिकली पीवीआर है क्या, आपका कंट्रीब्यूशन का रेशियो कह लो, प्रॉफिट का रेशियो कह लो। तो प्रॉफिट का रेशियो कैसे निकालोगे, जितना बदलाव प्रॉफिट में जितना बदलाव सेल्स में, और इनटू हंड्रेड कर दोगे तो क्या आ जाएगा हमारा प्रॉफिट का रेशियो आ जाएगा, प्रॉफिट का रेशियो आ जाएगा। अभी मैं वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट निकालना नहीं बताया है, अभी आगे चल के हम बताएंगे इसको। ओके सर, सर एक बात और बता दो, एक बात और बता दो सर, अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज पूछ लूं तो ध्यान रखिएगा हंड्रेड में से क्या माइनस करेंगे। अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट का माइनस कर दूं, चलो आप ये जवाब दो, अगर मैंने पूछा वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज, याद रखो ये परसेंटेज, अगर मैं पूछ रहा हूं वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज तो हंड्रेड में से मैं किसका परसेंटेज माइनस करूं कि वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज आ जाए। कमेंट में जवाब दीजिए, हंड्रेड में से मैं किसका परसेंटेज माइनस करूं कि वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज आ जाए। जल्दी जल्दी बता दीजिए कमेंट के अंदर फटाफट से। पीवीआर, तनिष्क ने बता दिया सर पीवीआर का परसेंटेज माइनस करो ना, इतना ज्यादा दिमाग क्यों लगा रहे हो, पीवीआर का परसेंटेज माइनस कर दो। जी हाँ, पीवीआर का परसेंटेज, ज्योति का भी जवाब आ गया, हिमांशु का भी जवाब आ गया, अमित का भी जवाब आ गया, और मनन गुप्ता का भी जवाब आ गया, अर्नव का भी जवाब आ गया। बिल्कुल सही, यहां तक एकदम ठीक ठाक परसेंटेज चल रहा है हमारा, हमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो एक काम करते हैं, हम आप जब इसको नोट करोगे तो इसी तरीके से नोट करना। ये पीवीआर के हो गए, एक दो और भी फॉर्मूले हैं जो कि शायद मैं अभी ना करा पाऊं। सर क्यों अभी क्यों नहीं करा पाओगे? अभी इसलिए नहीं करा पाऊंगा क्योंकि लिंक नहीं बन पाएगा इसका, ठीक है ना। अच्छा सर लिंक नहीं बनेगा, ओके चलो और आगे बढ़ते हैं फॉर्मूले की तरफ, ठीक है आगे आ जाते हैं। हमने ये तो कर लिया, इसको बाद में ले जाते हैं, इसके आगे फॉर्मूले को ले जाते हैं। सर फिक्स कॉस्ट कैसे निकलेगा? सर फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट कैसे निकलेगा? पहले मैं एक वही पहले पुराना जाना पहचाना फॉर्मूला लिख देता हूं तो फिक्स कॉस्ट भी आ जाएगा। Sales is equal to VC plus में एफसी प्लस में प्रॉफिट, ये तो है ही है बेस फॉर्मूला। तो सर फिक्स कॉस्ट कैसे निकलेगा? वेरी सिंपल, फिक्स कॉस्ट क्या करोगे, सेल्स में से आप क्या माइनस कर दो, वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दो, और क्या माइनस कर दो, प्रॉफिट माइनस कर दो, तो आपका क्या निकल जाएगा सर, इसका निकल जाएगा फिक्स कॉस्ट। एक और फॉर्मूला है फिक्स कॉस्ट निकालने का। सर फिक्स कॉस्ट कैसे निकलेगा सर? फिक्स कॉस्ट होगा is equal to total cost minus में वेरिएबल कॉस्ट। क्या होगा हमारा? टोटल कॉस्ट माइनस में वेरिएबल। टोटल कॉस्ट क्या होता है हमारा? टोटल कॉस्ट क्या होता है सर बताओ बताओ, टोटल कॉस्ट क्या होता है? क्योंकि टोटल कॉस्ट होता है हमारा वेरिएबल कॉस्ट प्लस में फिक्स कॉस्ट। तो मैंने पूछा फिक्स कॉस्ट कैसे निकालोगे, तो ऐसे निकाल सकते हो। क्या और भी कैसे किसी तरीके से निकाल सकते हैं? जी हाँ, और भी निकाला जा सकता है फिक्स कॉस्ट, लेकिन वो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा मैं। फिक्स कॉस्ट यहाँ पे मैं रख रहा हूँ, एक जगह बचा के रख रहा हूँ फॉर्मूले के लिए, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या देखा, पीवीआर का। पीवीआर के कितने सारे फॉर्मूले बन गए, डिपेंड करता है क्वेश्चन का कौन सा सिचुएशन है, उस सिचुएशन के हिसाब से हम फॉर्मूले लगा के निकाल सकते हैं। सारे फॉर्मूले एक ही हैं, एग्जामिनर डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूला लगा के हमें कंफ्यूज करना चाहेगा।